Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So guys, कल हमने जनवरी के प्रीलियम से रिलेटेड जो current affairs थे उनको डिस्कस किया था। पार्ट वन था वो, आज पार्ट टू है और हमारे जनवरी के जितने भी current affairs हैं जो हमारे प्रीलियम से हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं उन सबको हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज हम ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स को डिस्कस करते हैं। तो सिक्स January 2021 को जो है फाउंडेशन डे मनाया गया था ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स का। यहाँ पे basically ministry of consumer affair, food and public distribution के अंदर जो है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स जो है वो काम करता है। ये जो ब्यूरो था ये एस्टेब्लिश किया गया था 23 दिसंबर 1986 को और ये bureau of Indian standard act 1986 के अंदर एस्टेब्लिश किया गया था। वहीं पे आप ये देखिए कि जो bureau of Indian standard act था उसको एक नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी बना दिया गया है। ये जो नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी बनाई गई थी ये 2017 में बनाई गई थी, इसी एक्ट के अंदर ये वाला पॉइंट आपको याद रखना है। वहीं पे अगर हम काम का देखते हैं कि बीआईएस जो है वो काम क्या करती है, तो देखिए जितने भी गुड्स जो हमारी कंट्री के अंदर बनते हैं उनका स्टैंडर्डाइजेशन करना, मार्केटिंग करना, क्वालिटी सर्टिफिकेशन, जितनी भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ होती है किसी भी गुड्स की, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बीआईएस की होती है। हिंदी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी यहाँ पे कंटेंट मैंने डाला है कल की वीडियो की तरह ही। तो बीआईएस जो है वो भारतीय में राष्ट्रीय मानक निर्धारित करने वाली संस्था है और ये किसके अंदर आती है? ये उपभोक्ता मामलों, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के अंदर कार्य करता है। इसकी स्थापना जो थी वो भारतीय मानक ब्यूरो अधिनियम 1986 के अंतर्गत की गई थी। इसका जो काम है वो क्या है? भारतीय मानक ब्यूरो उत्पादों के मानकीकरण, चिन्हांकन और गुणवत्ता प्रमाणित गतिविधियों के सामंजस्यपूर्वक विकास एवं इससे संबंधित मामलों के लिए उत्तरदायी है। तो आपको ये क्लियर हो ही गया होगा इंग्लिश में जो मैंने आपको समझाया। उसके बाद देखते हैं naval innovation and indigenisation organisation के बारे में। तो जो हमारे रक्षा मंत्री हैं, डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनके थ्रू इसको लॉन्च किया गया है। ये बेसिकली जो है इस तरीके का नेवल टेक्नोलॉजी है जो कि इनोवेशन और जो हमारे एपेक्स लेवल के डायरेक्टिव्स होते हैं उनको एक साथ लेके आएगा। मतलब कि इनोवेशन जो हमारी कंट्री के अंदर है, इंडिजिनाइजेशन हमारी कंट्री के अंदर जो हमारे साइंटिस्ट के थ्रू चीज़ें की गई हैं वो इनोवेशंस जो है वो अब यहाँ पे इम्प्लीमेंट की जाएगी। उसी के साथ जो है यहाँ पे एक तो था नेशनल टेक्नोलॉजी एक्सेलरेशन काउंसिल जो कि इनोवेशन के ऊपर ध्यान देगा। उसी के साथ यहाँ पे एक वर्किंग ग्रुप भी बनाया गया है जो कि एनटीएसी के जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको इम्प्लीमेंट करेगा। और उसी के साथ एक टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एक्सेलरेशन सेल जो है वो भी बनाया गया है कि जितनी भी डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजी क्रिएट की जा रही है उनका इंडक्शन जो है वो किस तरीके से वर्क में किया जाएगा, ये टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एक्सेलरेशन सेल का काम होगा। हिंदी में देखते हैं तो देखिए रक्षा मंत्री द्वारा नौसेना नवोन्मेष एवं स्वदेशीकरण संगठन की शुरुआत की गई है। ये इसको हिंदी में कहा जाता है एनआईआईयू को। और यहाँ पे जो बेसिकली काम होगा नौसेना प्रौद्योगिकी त्वरण परिषद का, वो होगा नवोन्मेषण एवं स्वदेशीकरण द्वारा पहलुओं को एक साथ लाएगी और शीर्ष स्तरीय निर्देश उपलब्ध कराएगी। उसी के साथ जो एनटीएसी का एक कार्य समूह है वो परियोजनाओं को कार्यान्वित करेगा और टीडीएसी जो कि हमने सेल के बारे में बात करी है, ये त्वरित समय सीमा में उभरती बाधाकारी प्रौद्योगिकी के समावेशन के लिए ए प्रौद्योगिकी विकास त्वरण प्रकोष्ठ का सर्जन किया गया है। तो देखिए हिंदी जो है वो मेरे को थोड़ा टफ ये जो टर्म्स होते हैं ये डिफ़िकल्ट होते हैं क्योंकि मेरी स्टडीज़ हमेशा इंग्लिश मीडियम में हुई है, तो मैं ट्राई कर रही हूँ आपके लिए कंटेंट लाने का, तो थोड़ा सा आप कोऑपरेट करिएगा इस चीज़ में क्योंकि मैं थोड़ा सा नहीं टर्म्स को समझा पाती हूँ आपको या फिर रीड नहीं कर पाती हूँ। नेक्स्ट देखते हैं त्रिपुरा गवर्नमेंट ने जो एक न्यू स्कीम ऑफर किया है, तो देखिए बेसिकली क्या था कि 2018 मार्च तक जितने भी लोगों की डेथ हुई है, मतलब कि किसी भी पॉलिटिकल वॉयलेंस में स्पेसिफिकली किसी भी फैमिली के किसी मेंबर की अगर डेथ हो जाती है तो त्रिपुरा गवर्नमेंट जो है उन्होंने ये स्कीम निकाली है कि उनकी फैमिली के किसी एक मेंबर को गवर्नमेंट जॉब दी जाएगी। तो आपसे ये क्वेश्चन में पूछा जा सकता है इस तरीके से कि कौन सा जो सरकार है, कौन से राज्य सरकार है जिसने इस तरीके की स्कीम निकाली है, तो वो त्रिपुरा की गवर्नमेंट है। यही हिंदी का कंटेंट मैंने दे दिया है। नेक्स्ट देखते हैं कामधेनु गौ विज्ञान प्रचार प्रसार एग्जाम के बारे में। तो देखिए जो राष्ट्रीय कामधेनु आयोग है हमारी कंट्री के अंदर, उसने इस एग्ज़ाम को लॉन्च किया है। ये बेसिकली जो एग्ज़ाम होगा ये मास अवेयरनेस के लिए होगा, मतलब कि एक बड़े लेवल पे सभी लोगों को जो है अवेयर किया जाएगा हमारी इंडिजीनस काउस के बारे में, मतलब जो हमारी गाय होती हैं, देसी गाय होती हैं, उनके बारे में यंग स्टूडेंट्स को और सिटीजन्स को अवेयर किया जाएगा। उसी के साथ जो है <coughs> सॉरी उसी के साथ जो है काउ साइंसेस जो है उससे रिलेटेड सभी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पे जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। ये हिंदी, इंग्लिश और 12 रीजनल लैंग्वेजेस के अंदर होगा, मतलब लोकल लैंग्वेजेस के अंदर होगा और चार कैटेगरीज के अंदर जो है ये एग्ज़ाम लिया जाएगा, जैसे प्राइमरी, सेकेंडरी, कॉलेज लेवल और जनरल पब्लिक लेवल। तो चार कैटेगरीज ये सब आपको याद रखनी है। हिंदी में इसको देखते हैं तो इस परीक्षा का उद्देश्य युवा छात्रों को और सभी नागरिकों को मध्य देसी गाँव के बारे में व्यापक जागरूकता बढ़ाना है। उसी के साथ जो है ये कहाँ कहाँ पे होगा, ये चार श्रेणियों में पेपर होगा, प्राथमिक, माध्यमिक, कॉलेज और सामान्य सार्वजनिक स्तर पर। यहाँ पे बारह क्षेत्रीय भाषाएं होंगी, हिंदी होंगी और अंग्रेजी होगी और कोई भी शुल्क इस एग्जाम के लिए लिया नहीं जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं टॉयकैथॉन 2020 के बारे में। तो अगर आप पहले से ही civil services के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके सामने एक टर्म आता था हैकथॉन। हैकथॉन में क्या किया जाता था कि जो है तीन चार दिन के लिए एक सेमिनार अरेंज होता था और यहाँ पे जितनी भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इनोवेशंस हुआ करती थी, नए नए वर्क हुआ करते थे, उनका कॉम्पिटिशन हुआ करता था। तो यहाँ पे क्या था, हैकथॉन था, मतलब साइंस रिलेटेड था। अब यहाँ पे क्या है, टॉयकैथॉन है 2021 का। टॉय का कैथोन का क्या मतलब कि जब टॉयज़ की मैन्युफैक्चरिंग के लिए नए लेवल के टॉयज़ और गेम्स बनाने के लिए जो कंपटीशन किया जा रहा है, जो सेमिनार्स किए जा रहे हैं, उनको हम टॉयकैथॉन 2021 कहते हैं। तो ये जो है एक स्पेशल काइंड का हैकथॉन है जिसमें कि स्टूडेंट्स, टीचर्स जो हैं, स्कूल और कॉलेजेस के एक्सपर्ट्स हैं जो, या फिर जो स्टार्टअप्स हैं, वो एक जगह पे आएंगे और वो टॉयज़ और गेम्स को डेवलप करने के जो अपने आइडियाज़ है वो रखेंगे और बताएंगे। और यहाँ पे फोकस जो है वो ये दिया गया है कि जो टॉयज़ एंड गेम्स होंगे वो इंडियन कल्चर और जो एथिक्स होते हैं, मतलब जो हमारे संस्कार हैं, हमारे जो मोरल मोरल वैल्यूज़ है, उन सभी के ऊपर ये बेस होंगे। और जो लोकल फोकलोर्स है, जैसे कि जो राजा महाराजा थे, जैसे कि आप जस्ट एक एग्जाम्पल हमारे कंट्री में जैसे मुगल्स रहे हैं या फिर शिवाजी रहे हैं, गांधी जी रहे हैं, तो उनसे रिलेटेड जो है ऐसे लोकल हीरोज़ के ऊपर टॉयज़ बनाए जाएंगे और इंडियन वैल्यू सिस्टम के ऊपर फोकस किया जाएगा। ये जो है सिर्फ एक मिनिस्ट्री के थ्रू लॉन्च नहीं किया गया, इसमें बहुत सारी मिनिस्ट्रीज जो हैं उनका इनिशिएटिव है, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ वीमेन है, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल है, ministry of information and broadcasting है, डीपीआईटी हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई हो गया, इनोवेशन सेल और एआईसीटीई हो गया। इसको हम हिंदी में भी देख लेते हैं। जो टॉयकैथॉन 2021 है वे एक विशेष प्रकार का हैकथॉन है जिसमें स्कूल और कॉलेज के छात्रों तथा शिक्षकों, डिज़ाइन विशेषज्ञों के विचार को साझा करने का काम करेगा। और ये किसमें करेगा? खिलौना विशेषज्ञ जो हैं वो मिलके इस काम को करेंगे। इसके जरिए भारतीय संस्कृति, लोकाचार, स्थानीय लोक कथाओं एवं नायकों एवं भारतीय मूल्य प्रणालियों पर आधारित खिलौनों को और खेलों को विकसित किया जाएगा। यह एक अंतर मंत्रालय पहल है जिसमें शिक्षा मंत्रालय, महिला मंत्रालय हो गया, वस्त्र मंत्रालय हो गया, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय है, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय है, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद जो है ये संयुक्त रूप में आके इसको डेवलप करेंगे। अगर अब तक आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम आपसे आपके लिए बेटर से बेटर सोर्सेज लेके आए और हमारा भी चैनल जो है वो ग्रो हो। लाइक कर दीजिए वीडियो को और शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो का बेनिफिट मिले। नेक्स्ट देखते हैं सागरमाला सी प्लेन सर्विस के बारे में। तो जो ministry of ports and shipping waterways है उन्होंने इस सर्विस को शुरू किया है। ये बेसिकली स्पेशल पर्पस व्हीकल की तरीके से लॉन्च होगी और ये एक प्रोस्पेक्टिव एयरलाइन ऑपरेटर्स के थ्रू जो है काम करेगी आगे लॉन्च होने के बाद। ये जो प्रोजेक्ट का एग्जीक्यूशन और जो इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा, मतलब प्रोजेक्ट किस तरीके से काम करेगा, वो सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड के थ्रू किया जाएगा, जो कि इस मिनिस्ट्री की एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल को हैंडल करेगी। इसी को हिंदी में बताया गया है कि सागरमाला सी प्लेन सेवा को कुछ चुनिंदा मार्गों पर विशेष उद्देश्य वाले वाहन, that is special purpose vehicle जो है संरचना के तहत संभावित एयरलाइन परिचालकों के जरिए सी प्लेन सेवा शुरू किया जाएगा। और ये किसके थ्रू किया जाएगा? सागरमाला विकास कंपनी लिमिटेड के थ्रू किया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं ट्राईफूड पार्क के बारे में। तो मध्य प्रदेश के अंदर जो है वो इस पार्क को लॉन्च किया गया है, ये वाला पॉइंट आप याद रखेंगे। ये जो है एक जॉइंट इनिशिएटिव है, मतलब कि ट्राईफेड। ट्राईफेड की फुल फॉर्म क्या है? Basically ministry of tribal affairs के अंदर ये आता है।
इसकी फुल फॉर्म जो है वो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग जो है ये दोनों मिलके ट्राई फूड पार्क्स को बना रही है। ट्राई फूड पार्क्स जो है वो बेसिकली क्या होता है, एक फूड प्रोसेसिंग सेंटर्स होते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि देखिए एक जंगल है, उसमें जितने भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं, इन माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो होते हैं उनको एक इस पार्क्स में लाया जाता है, सेंटर्स में लाया जाता है और उसको फिर बदला जाता है किसी भी फूड प्रोसेसिंग, मतलब कि किसी न्यू फूड प्रोडक्ट के अंदर। वो होते हैं ट्राई फूड पार्क्स जो कि ट्राइबल एरियाज के अंदर किए जाते हैं। ये जो योजना थी ये वन धन योजना 2020 के अंडर जो है वो लॉन्च की गई थी मध्य प्रदेश के अंदर। ये जो पार्क होते हैं ये वन धन केंद्र से जो है रॉ मटेरियल मतलब कच्चा माल जो होता है उसको लेते हैं और फिर पूरी कंट्री के अंदर जो ट्राइब्स इंडिया आउटलेट्स होते हैं उनके थ्रू अपनी चीज़ों को बेचते हैं। यहाँ पे जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं उनके लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी फिक्स किया जाता है और किसके थ्रू किया जाता है, जो हमारी ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री होती है, और इसको हर तीन साल के बाद रिवाइज किया जाता है, मतलब उसके अंदर चेंजेस लाए जाते हैं। किसके थ्रू लाए जाते हैं, जो मिनिस्ट्री के अंदर प्राइसिंग सेल होता है, मतलब जो उसकी कीमत को तय करता है, उसके थ्रू इन चेंजेस को लाया जाता है। हिंदी में देख लेते हैं तो मध्य प्रदेश में ट्राई फूड पार्कों की स्थापना की जा रही है। यह जनजातीय कार्य मंत्रालय के तहत ट्राइफेड और खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है। ट्राईफूड पार्क खाद्य प्रसंस्करण केंद्र के रूप में कार्य करेंगे और इनका लक्ष्य लघु वनोपज को बढ़ावा देना है। 2020 में वन धन योजना के अंदर इसको शुरू किया गया था और इसके अंदर जो है वन धन केंद्रों से कच्चा माल खरीदा जाएगा और फिर जो ट्राइब्स इंडिया आउटलेट्स होंगे उसके मध्य से पूरे देश भर में बेचे जाएंगे। लघु वनोपज के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य आदिवासी मामलों के मंत्रालय द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। ये हर तीन वर्ष में संशोधित किए जाते हैं। <coughs> सॉरी, नेक्स्ट आता है पेंगोलिन के बारे में। तो देखिए जब कोरोना वायरस आया था, जस्ट कोविड शुरू हुआ था, तो उस टाइम जो पेंगोलिन था जनवरी के टाइम में, जो हमारा लास्ट ईयर की जनवरी की मैं बात कर रही हूँ 2020 की, तो वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था। पेंगोलिन्स के ऊपर जो है यूट्यूब भर गया था स्पेसिफिक वीडियोस के ऊपर, तो उस वे में भी, और अब ये दोबारा न्यूज़ में है एक साल बाद, तो ये वाला जो पेंगोलिन का इशू है वो आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसका एक भी पॉइंट आप मिस आउट नहीं करेंगे। तो उड़ीसा का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे कहा है कि स्ट्रिक्टली मॉनिटरिंग करनी है कि पेंगोलिन जो है उसकी पोचिंग या ट्रेडिंग ना किया जाए, मतलब उसको मारा ना जाए या फिर उसको ट्रेड नहीं किया जाए, उसका बिजनेस ना किया जाए। क्योंकि देखिए पेंगोलिन जो है वो एक अकेला ऐसा मैमल है जो कि स्केली है, मतलब कि जिसके बॉडी सरफेस के ऊपर कांटे प्रेजेंट है, तो स्केली मैमल है पूरे प्लेनेट के ऊपर। ये वाला फैक्ट आपको याद रखना है। उसके बाद जो है सिट्स जो है, आपको पता है कि जो स्टूडेंट्स EPFO के लिए नहीं, जो civil services के लिए भी प्रिपेयर कर रहे होंगे कि सिट्स क्या है, तो यहाँ पे जो मोस्ट इलीगली ट्रेडेड वर्टिब्रेट है वो पेंगोलिन है मैमेलिया क्लास के अंदर, ये वाला पॉइंट भी याद रखना है। और उसी के साथ जो है <coughs> सॉरी, उसी के साथ जो है पेंगोलिन की एट स्पीशीज़ जो है वो वर्ल्ड वाइड देखने को मिलती है, जिसमें से दो जो है वो इंडिया के अंदर देखने को मिलती है। जो दो स्पीशीज़ इंडिया के अंदर देखने को मिलती है वो एक है चाइनीज़ पेंगोलिन जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर देखने को मिलता है और दूसरा है इंडियन पेंगोलिन। चाइनीज़ पेंगोलिन जो होता है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है, वहीं पे जो इंडियन पेंगोलिन होता है वो एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है और ये शेड्यूल वन कैटेगरी के अंदर आते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर। शेड्यूल वन कैटेगरी के अंदर वो एनिमल्स रखे जाते हैं जिनका ट्रेड जो होता है वो बिल्कुल बैन होता है, किसी भी सिचुएशन में आप उसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रेड नहीं कर सकते, पोचिंग उसकी नहीं कर सकते हैं। तो इसके बारे में हिंदी में पढ़ लेते हैं एक बार। पेंगोलिन पृथ्वी पर पाया जाने वाला एकमात्र सशल्क स्तनपायी जीव है। उसके बाद जो है सिट्स के अनुसार पेंगोलिन ऐसा स्तनपायी जीव है जिसके खाने और पारंपरिक दवाओं में इस्तेमाल के लिए सबसे अधिक अवैध तस्करी होती है। दुनिया भर में पाई जाने वाली पेंगोलिन की आठ प्रजातियां जिसमें से दो भारत में पाई जाती है। भारत में चीनी पेंगोलिन और इंडियन पेंगोलिन पाई जाती है जो अधिकतर पूर्वोत्तर भारत में पाए जाते हैं। ये हो गया आपका, ठीक है। और फिर शेड्यूल वन कैटेगरी के अंदर ही आता है, ये आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो है एनसीईआरटी जो है, एनसीईआरटी को हिंदी में क्या कहते हैं, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। तो ये जो होते हैं इन्होंने एक स्कूल बैग पॉलिसी 2020 की लॉन्च की है, जिसमें कि ये कहा गया है कि इस क्लास के लिए जो बैग होगा उसका वेट इतना ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा बढ़ना नहीं चाहिए। तो देखिए जो क्लास फर्स्ट और सेकंड क्लास के बच्चे हैं उनके लिए जो स्कूल बैग का वेट दिया गया वो 1.6 से लेके 2.2 केजी का दिया गया। वहीं पे क्लास थ्री, फोर्थ और जो फिफ्थ में पढ़ते हैं उनको 1.7 केजी से 2.5 केजी तक का बैग अलाउड होगा। क्लास सिक्स और सेवन्थ क्लास के जो बच्चे होते हैं उनको दो से तीन किलो का बैग उठाने की यहाँ पे परमिशन दी गई है। एट्थ क्लास के जो बच्चे हैं उनको ढाई किलो से चार किलो का बैग दे कहा गया है। वहीं पे क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए ढाई से लेकर साढ़े चार किलो और फिर क्लास इलेवन ट्वेल्थ के लिए साढ़े तीन से पाँच किलो का वेट दिया गया है। ये वही है facts जस्ट जो कि इंग्लिश में बताए गए हैं। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं सहायक एनजी के बारे में। तो सहायक एनजी जो है वो इंडिया का फर्स्ट इंडिजीनियसली डिजाइन और डेवलप एयर ड्रॉपेबल कंटेनर है। इसको मैं हिंदी में आपको बता देती हूँ। सहायक एनजी भारत का पहला ऐसा स्वदेशी रूप डिजाइन और विकसित किया गया एक इस तरीके का कंटेनर है जो कि आकाश से सतह पर उतारा जा सकने वाला कंटेनर है। तो यहाँ पे क्या होगा, आकाश से जो है ज़मीन पे इसको इजीली उतारा जा सकता है। इसका जो वेट है वो 50 किलोग्राम है, मतलब 50 किलोग्राम तक का जो वज़न है ये नीचे उतारा जा सकता है इसके थ्रू। और इसको किसने बनाया है, डीआरडीओ ने बनाया है इसको, किसके थ्रू, भारतीय नौसेना की हेल्प से इसको बनाया गया है। तो यही वाला कंटेंट जो है हमारा इंग्लिश में प्रेजेंट है। नेक्स्ट देखते हैं अर्जेंटीना ने लेजिस्लेशन पास किया है अबॉर्शन के बारे में। तो आपसे डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने कि चौदह हफ्ते तक की जो प्रेगनेंसी होती है उसमें अबॉर्शन को लीगल कर दिया है, तो वो है अर्जेंटीना। अब तक जो अर्जेंटीना था उसमें अलाउड नहीं था अबॉर्शन, तो इलीगल वे में जो वहाँ की फीमेल्स हुआ करती थी वो अबॉर्शन कराया करती थी, बट अब चौदहवें सप्ताह तक गर्भपात को वैध कर दिया गया है कहाँ पे, अर्जेंटीना के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं कोर सेक्टर के बारे में, लास्ट न्यूज़ है ये आज की। तो देखिए कोर सेक्टर जो होता है वो सेक्टर होता है बेसिकली, हिंदी में मैं अगर आपको बताऊँ तो प्रमुख क्षेत्र के अंदर जो मतलब कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं हमारी कंट्री के अंदर वो होते हैं कोर सेक्टर्स। तो आठ कोर सेक्टर्स इंडस्ट्रीज जो हैं वो हमारी कंट्री के अंदर है। कोल की हो गई, जैसे कोयला हो गया आपका, क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स है, fertiliser, steel, cement and electricity. एक बार इसको हिंदी में भी देख लेते हैं। प्रमुख क्षेत्र के आठ उद्योगों में के कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट और विद्युत सम्मिलित है। अगर इनका हम नंबर देखते हैं कि कितना परसेंटेज जो है कॉन्स्टिट्यूट करता है, तो हमारी कंट्रीज़ के अंदर जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसमें 40 परसेंट जो है ये कॉन्स्टिट्यूट करता है कोर सेक्टर। ये वाला जो पॉइंट है ये UPSC civil services prelims 2015 में पूछा गया था और डायरेक्टली ये वाला जो था मतलब कि इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर वाला पॉइंट ये 2015 में ये वाली चीज ये नहीं सॉरी ये वाला जो पॉइंट है ये 2018 में पूछा गया था और ये वाला जो पॉइंट है ये 2015 के सिविल सर्विसेज पेपर में पूछा गया था। यहाँ पे जो ये आठ कोर इंडस्ट्रीज है इनका जो वेटेज होता है उसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में दे रखा है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे क्या है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स की डिमांड होती है, फिर इलेक्ट्रिसिटी आता है, फिर स्टील आता है, फिर कोल आता है, फिर क्रूड ऑयल, फिर नेचुरल गैस, सीमेंट और फर्टिलाइजर। एक बार इसको हिंदी में भी देख लेते हैं। तो औद्योगिक उत्पादक सूचकांक दैट इज आईआईपी में शामिल वस्तुओं में आठ प्रमुख उद्योगों का भारांक लगभग 40 परसेंट है। भारांक के घटते क्रम में आठ प्रमुख उद्योग, सबसे पहले क्या हो गया, रिफाइनरी उत्पाद हो गया, फिर विद्युत मतलब इलेक्ट्रिसिटी हो गया, इस्पात आई थिंक स्टील था, स्टील है, कोयला हो गया, फिर कच्चा तेल है, प्राकृतिक गैस, सीमेंट और उर्वरक है। तो ये वाला जो है ये आप याद रखिएगा, मे भी अभी जस्ट दोबारा न्यूज़ के अंदर है इस टाइम में, तो आपसे पूछा जा सकता है। तो उसी के साथ हम अपना जनवरी का करंट अफेयर जो था prelims रिलेटेड वो ख़त्म करते हैं। इसी तरीके से जो है हम आज से एक और नई वीडियो लाने जा रहे हैं आपके लिए, क्योंकि 2020 का करंट अफेयर बच्चों को चाहिए था, बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी, तो हम क्वेश्चंस के फॉर्म में 2020 का पूरा करंट अफेयर जो है वो Hindi plus English medium, difficult medium और इजी सभी लेवल के क्वेश्चंस वहाँ पे सोल्व करेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.